हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं आपका अपना सुजय कुमार स्वागत करता हूं अपने चैनल Sk Excel Trick पे। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो है Salary Sheet। Salary Sheet कैसे बनता है, अगर आप MIS एग्जीक्यूटिव हैं या HR पोस्ट पे हैं प्राइवेट कंपनी में, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। तो बने रहे मेरे साथ वीडियो में अंत तक। स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे कि कैसे DA, HRA, PF और TAX निकलता है और कंपनी में क्या-क्या रूल होते हैं। तो चलिए मैं एक पहले नया शीट ले लेता हूं और यहाँ पे मैं बनाता हूं। तो बनाने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन हमेशा मिलता रहे। तो मैंने जो पहला जो डेटा था उसी में से कॉपी कर कर यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, क्योंकि थोड़ा समय लग जाएगा टाइप करने में, आपका भी समय लग जाएगा। तो मैंने सोचा कि आपका भी समय बचे और मेरा भी समय बचे, तो मैंने कॉपी कर कर यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने ये सारी चीज़ें ले लिया है। अब मुझे क्या करना है, डिपार्टमेंट का नाम भी लेना है। तो मैं वहीं से जो मैंने पहले बनाया है उसी से मैं डिपार्टमेंट का नाम कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर आकर पेस्ट कर देता हूँ। सही है जी, कोई दिक्कत किसी को नहीं होगा मेरे ख्याल से। अब यहाँ पे आता है बेसिक। तो बेसिक टाइप करने के लिए मैं यहाँ पे टाइप फार्मूला लिखूंगा। एक फार्मूला है जिसका नाम है रैंड बिटवीन, कितना से कितना के अंक लेना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे अमाउंट यूज करने वाला हूँ, तो मैंने यहाँ पे अमाउंट डाल दिया है और नीचे कॉपी कर कर पेस्ट कर दिया। कर देने के बाद यहाँ पे अब आपको क्या करना होगा, फार्मूला को हटाना होगा। फार्मूला हटाने के लिए कॉपी और पेस्ट स्पेशल का हम यूज करते हैं, तो ये फार्मूला हट गया। अगर फार्मूला नहीं हटेगा तो अमाउंट जो है अप डाउन होता रहेगा। अब यहाँ पे देखिए मैंने ये सारा रूल लिख रखा हुआ है, DA का, HRA का, PF का, TAX का, GROSS SALARY का और नेट सैलरी का। DA कितना परसेंट निकालना है, तो इसमें आपको जो है 32% DA निकालना है। और कंपनी के क्या है रूल, वो कंपनी बताएगी। हालांकि आप इसमें सीख लीजिए कि DA कैसे निकलता है। तो इक्वल का यहाँ पे साइन दीजिए और बेसिक रेंज सेलेक्ट कर लीजिए, एच डी का सिंबल दीजिए और यहाँ पे 32% दीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये चालीस पैसा DA निकल गया। अब आते हैं HRA। अगेन आपको बेसिक सैलरी का जो है, बेसिक का जो है आप सैलरी सेलेक्ट कीजिए और एच डी के सिंबल दीजिए, बारह परसेंट दीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पे HRA निकल गया। अब आते हैं PF का। तो PF का क्या है, बारह ट्वेल्व पॉइंट सेवन परसेंट है, तो ट्वेल्व पॉइंट सेवन परसेंट आप यहाँ से निकाल लीजिए बेसिक का। अब यहाँ से आप जैसे PF निकल जाएगा, तो PF जो होता है वो कंपनी के थ्रू नहीं होता है, गवर्नमेंट के रूल के थ्रू होता है कि गवर्नमेंट क्या PF TAX काट रही है। अब यहाँ पे PF निकल गया नौ सौ अड़तालीस रुपया। अब आते हैं TAX की बारी। तो TAX के लिए हम क्या करते हैं कि ये जो डेटा है इसको हम कॉपी कर लेते हैं PF छोड़कर, बेसिक DA HRA को क्या करते हैं सम कर लेते हैं और कितना परसेंट TAX काटना है उतना हमने परसेंट डाल दिया, एट परसेंट, आठ सौ साठ रुपया निकल गया। अब आता है बारी GROSS SALARY का। तो GROSS SALARY में क्या करना होता है कि जितने भी आपका ये निकला है basic, HRA, DA, PF, tax, ये सबको क्या करना होगा, मुझे प्लस कर देना होगा, यानी कि जोड़ देना होगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इक्वल का साइन दूंगा और लिखूंगा सम, ब्रैकेट ओपन करूंगा और ये टोटल को सेलेक्ट कर कर एंटर प्रेस कर दूंगा। बारह हज़ार पाँच सौ छियासठ जो है निकल गया है। अब आता है नेट सैलरी। तो नेट सैलरी आपको क्या मिलेगा महीने में, मंथली आपको क्या होगा, तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, इक्वल का साइन देना होगा। पहले आप GROSS SALARY का सिलेक्ट कीजिए रेंज और माइनस दीजिए, ब्रैकेट ओपन कीजिए, TAX प्लस PF दोनों को जोड़ दीजिए, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज कीजिए, एंटर प्रेस कर दीजिए। तो दस हज़ार सात सौ छप्पन रुपया अस्सी पैसा आपको जो है ये टोटल सैलरी मिलेगा महीने का। अब ये हम क्या कर लेते हैं, राउंड अप कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे दशमलव में शो कर रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, होम टैब पर जाकर नंबर पर क्लिक कर कर राउंड अप मैंने कर लिया। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, बॉर्डर लगा लेता हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे। मैंने जो पहले जो बनाया था डेटा वो डिजाइनिंग मैंने खुद से किया हुआ था, तो मैंने सोचा कि आप भी को भी मैं ये डिज़ाइनिंग करना सिखा दूँ। तो सबसे पहले तो आप फॉन्ट का साइज ले लीजिए कि आप क्या साइज लेना चाहते हैं और उसके बाद में इसमें डिज़ाइनिंग क्या लगाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये फॉन्ट को साइज़ को बोल्ड कर लिया मैंने और यहाँ पे नंबर पर क्लिक कर दिया और फिल ऑप्शन पे गया। अब यहाँ पे पैटर्न भी ले लेता हूँ, पैटर्न का पहले कलर ले लेता हूँ और उसके बाद में पैटर्न का जो थीम होगा, जो बैकग्राउंड का जो थीम होगा वो मैं ले लूँगा। यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक कर दिया और ओके कर दिया। तो ये मेरा डिज़ाइनिंग करने का तरीका है। आपको कैसा लगता है डिज़ाइनिंग वो अपने अकॉर्डिंग कीजिएगा। अब ये जो बैकग्राउंड में जो देख रहे हैं रो और कॉलम, इसको मैं हटा देता हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ब्लैंक सीट की तरह लगेगा और बेहतरीन लगेगा, सिर्फ डाटा ही दिखाई देगा। तो जब भी आप अपने Office में बनाएं तो डेटा को डिज़ाइन करना ज़रूर सीख लें। डेटा कितना बेहतरीन बनाते हैं यही आप डिपेंड करता है। देखिए फार्मूला तो सबको यूज़ कर लेता है, फार्मूला यूज़ कर लीजिए, डेटा बना दीजिए, लेकिन उसको डिज़ाइन कीजिए थोड़ा सा बेहतरीन लगे। तो मैंने यहाँ पर वर्ड आर्ट भी ले लिया है।
आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे। और यहाँ पे Excel R O solution private limited मैंने लिख दिया। और इसके बाद हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं। साइज़ थोड़ा बड़ा है, नहीं जाएगा। थोड़ा सा साइज़ हम क्या करते हैं, इसको छोटा कर लेते हैं ताकि ऊपर स्क्रॉल हो जाए। इसको पहले मैं क्या कर लेता हूँ कि सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है जी। सेलेक्ट करने के बाद इसको साइज़ को जो है मैं यहाँ पे छोटा कर लेता हूँ। हम्म, कितना ले लूँ मैं, कितना ऐड कर दूँ, थर्टी टू कर देता हूँ, सही रहेगा। थर्टी टू करके छोड़ देता हूँ, बेटर रहेगा। थोड़ा सा साइज़ भी होना चाहिए। और यहाँ पे मैंने यहाँ रख दिया है। तो ये मैं आपको मैं छोटा सा डिज़ाइनिंग बता रहा हूँ। आपको अगर लगे कि मुझे इस प्रकार से डिज़ाइनिंग नहीं चाहिए तो आप इसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। आपको जो डिज़ाइनिंग अच्छा लगे वो आप ले सकते हैं। तो ये मेरे अकॉर्डिंग है, मैं अपने अकॉर्डिंग बना रहा हूँ। और रहता है डिज़ाइनिंग है तो इसमें राइट क्लिक कीजिए और शेप पे जाइए, फॉर्मेट शेप पे जाइए, तो यहाँ पे आपको डिज़ाइनिंग मिल जाएगा कलर का। कलर मैचिनेशन बहुत ज़बरदस्त तरीक़ों से इसमें आता है। ये देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है, अच्छा लग रहा है। और ज़्यादा नहीं आपको मैं समय दूंगा, बस बन गया है। और कैसा लगा आपको ये मेरा सैलरी स्लिप? अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, comment ज़रूर करें। comment में मुझे बताएं कि आ, क्या है, कैसा लगा। अगर आप मुझे comment नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि ये सैलरी स्लिप कैसा बना। अगर आप एम आई एस एग्जीक्यूटिव हैं या किसी कंपनी में एच आर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक share comment ज़रूर करें। और आपको मैं अब क्या बताऊं, बहुत बहुत धन्यवाद वॉच करने के लिए। Thank you so much for watching.